हेलो दोस्तों, ragpedia पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। रीजनिंग के इस Foundation Batch में हम लोग inputoutput पढ़ रहे थे, जिसे हम लोग मशीन इनपुट भी कहते हैं। इसमें हम लोग तीन टाइप ऑलरेडी पढ़ चुके थे और क्वेश्चन को डायरेक्ट कैसे बना सकते थे वो भी पढ़ चुके थे। आज इसका आखिरी दो टाइप है, एक टेबुलर फॉर्म में जो आप देख रहे हैं यहाँ पे जो क्वेश्चन है इसको कैसे सॉल्व किया जाता है, और एक मैट्रिक्स टाइप जो होता है उसको कैसे सॉल्व करेंगे इसको देखेंगे आज। और आज इस चैप्टर को टाटा बाय बाय ख़त्म करेंगे। चलिए बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे इनपुट दिया हुआ है और पीछे क्लास यदि आपने नहीं देखा है और चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पिछले क्लास आपको देखना हो तो आप वहाँ से देख सकते हैं। देखिए इनपुट क्या दिया हुआ है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ एक दो तीन, इस तरह से इनपुट दिया हुआ है। और स्टेप वन चरण पहला यहाँ पर क्या किया गया है, सात सोलह सत्ताईस चार दस अठारह। तब आपको यहाँ पर एक चीज़ हमेशा इसमें ये ध्यान रखना है कि इसमें टोटल नंबर कितने हैं, अर्थात नंबर टोटल कहने का मतलब है कि एक एक हो गया, एक दो हो गया, ठीक है, इस तरह से। तो आप काउंट करेंगे तो यहाँ पे दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, लेकिन जो पहला स्टेप में है ना यहाँ पर दो, दो चार, छः ही है। तो बारह का छः कब हो सकता है? अगर आपसे कोई पूछे कि कोई भी टेबल में एक दो लिखा हुआ है, अगले लाइन में लिखा रहे तीन, तो आप क्या कहेंगे? इसका संभावना ये है कि शायद हो सकता है कि एक और दो को जोड़ करके तीन लिखा गया होगा। आप यही कहेंगे, एक और दो को जोड़ करके तीन लिखा गया है और ये उसके बाद वाला टेबल बनाया गया है। यही पॉसिबिलिटी यहाँ पे हमें दिख रही है, होने को कुछ भी हो सकता है लेकिन इसी तरह से होगा। तो यहाँ पर ये समझना है हमें कि इन दोनों से मिल करके ये तीन बना है, ठीक है। उसी तरह यहाँ पर भी हमें ये समझना है कि ऊपर में बारह नंबर है और नीचे में छः ही नंबर है, तो हर दो से एक बना होगा, ठीक है, या तो कुछ और हुआ होगा इसी तरह का, लेकिन पॉसिबिलिटी यही है कि दो से एक बनता है, ठीक है। तभी यहाँ पे पहले चरण में छः नंबर है। चलिए देखते हैं इसमें बारी बारी से और इसमें क्या क्या होगा। अब देखिए हमें देखना होगा कौन टेबल से सात आ रहा है, तो अगर आप एक दो को देखेंगे जोड़ करके गुना करके किसी भी तरीके से तो आपको सात नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब एक दो आपस में टेबल को नहीं जोड़ा गया है। एक दो तीन होता है और इस लाइन में आपको कहीं भी तीन नहीं दिखाई देगा, पहला चरण में कहीं भी हमें तीन नहीं दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब है कि एक और दो को जोड़ा नहीं गया है। एक और दो को गुना करने पर दो आएगा तो कहीं पर हमें दो नहीं दिख रहा है, तो इसका मतलब है कि एक ही ये छोटा टेबल के अंदर जिसमें एक दो है यहाँ पर, इसके अंदर जो एक दो है इसको ना ही जोड़ा गया है ना ही इसको गुना किया गया। इसका मतलब है कि एक का संबंध किसी और टेबल की किसी संख्या के साथ होगा। तो हम लोग उसके बाद अगला टेबल के अनुसार देख लेते हैं क्या है। तो अगले टेबल में आपको दिखाई दे रहा है एक के साथ तीन, एक और तीन को जोड़ेंगे तो चार आएगा, ये भी नहीं हो रहा है। एक और चार को जोड़ेंगे पाँच आएगा, तब भी सात नहीं आ रहा है हमारा, ठीक है।
तो उसके बाद देखते हैं और क्या हो सकता है। एक और पाँच छः, एक और छः सात, ठीक है। और यहाँ पर ये ज़रूरी नहीं है, ये भी एक बात ध्यान रखिएगा कि ये सात और सोलह पहले वाले टेबल से ही आया हो, ये किसी से भी आ सकता है। आमतौर पे एग्जाम में क्या करता है, आमतौर पे एग्जाम में ये पहला लाइन बता दिया जाता है, ठीक है। अगर इस तरह से टेबल रहता है ना एग्जाम में, जैसे कि तो एग्जाम में नॉर्मली, एग्जाम में नहीं मतलब कि आजकल जो क्वेश्चन आ रहे हैं, जो आजकल एक क्वेश्चन का ट्रेंड है, उसमें क्या करता है ना, उसमें ये बता दिया जाता है कि इन दोनों से ये वाला टेबल फॉर्म हुआ है। आजकल ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं, और इन दोनों से ये वाला टेबल फॉर्म हुआ है। तो अब आप दिमाग लगाना है बस आपको इन्हीं दोनों से ये कैसे कैसे, मान लेते हैं यहाँ पे सोलह लिख दिया गया, यहाँ पे अठारह लिख दिया गया, तो आपको दिमाग जो लगाना है बस यही लगाना है कि एक और तीन कैसे सोलह हुआ होगा, ठीक है, और ये दो और चार जो है ये कैसे अठारह हुआ है। जैसे आप एक और तीन को यहाँ पे जोड़ेंगे तो कितना होगा, तो चार होगा। तो आपको लग रहा होगा कि चार है तो चार गुना चार होगा, या चार का स्क्वायर भी सोलह होता है, ये हुआ है। और इसमें अगर आप देखेंगे तो दो प्लस चार ये छः होता है, दो दो प्लस चार कितना होगा, छः होता है, और छः से अठारह है तो आपको लगेगा कि अच्छा एक बार चार से गुना हुआ, एक बार तीन से गुना हुआ। स्क्वायर से ज़्यादा अच्छा ये लॉजिक लग रहा है कि एक बार चार से गुना, एक बार तीन से गुना, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग क्वेश्चन को बहुत अलग-अलग तरीके से इसमें क्वेश्चन बनाया जा सकता है। आपको हर बार पैटर्न पहचानना पड़ेगा। जैसे हम लोग सीरीज पढ़ते थे ना, नंबर सीरीज, उसमें कोई भी पैटर्न आ जाता था कभी भी, तो यहाँ भी वही कहानी है, इसमें पैटर्न हमेशा बदलते रहेंगे। आपको दिमाग लगाना होगा, और अगर वहाँ पे दिया हुआ है कि किन दोनों से बनाया गया तब तो अच्छा है, आपके लिए थोड़े से आसान हो जाता है। दिया हुआ नहीं है तो आपको यहाँ पर सोचना होगा कि आखिर क्या हुआ होगा। तो उसके बाद देखते हैं एक और सात, एक और सात को जोड़ेंगे तो आठ होगा, लेकिन अगर एक और सात को गुना करेंगे तो सात आ रहा है, तो इसकी चांसेस है। तो उसके बाद देखते हैं दो और आठ को गुना करेंगे, ये एक को देख रहे हैं, ठीक है। अब आप ज़्यादा सा ध्यान देंगे, ये एक इस सात के साथ आप देखिए इसको गुना करने पे सात आ जाएगा, और ये वाला जो दो है इस दो को अगर आप इस आठ से देखेंगे तो यहाँ पे सोलह आ जाएगा। तो इसका मतलब है कि ये अभी फ़िलहाल मैच कर रहा है, आगे भी मैच करना पड़ेगा तभी होगा। ऐसा नहीं होगा कि एक मिल गया तो हमारा काम हो गया, फिर आप इनपुट बनाओगे कैसे जो क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा, ठीक है। उसके बाद तीन को देखते हैं, तीन और यहाँ पे नौ है, सत्ताईस है, तो बिल्कुल सत्ताईस है, इसका मतलब है कि अब मैच कर रहा है। तो दो मैच कर गया तो मैच करेगा ही। फिर चार गुना एक, यहाँ चार है, यहाँ एक है, चार गुना एक चार होता है। फिर यहाँ पाँच है, यहाँ दो है, पाँच गुना दो दस। फिर यहाँ छः है, यहाँ तीन है, छः गुना तीन अठारह, तो ये भी मैच कर रहा है। तो इसका मतलब पहला स्टेप हमें समझ आया कि पहला और चौथा टेबल जो है ये दोनों टेबल को एक साथ लिया गया है।
फिर दूसरा और पाँचवें टेबल को एक साथ गुना किया गया है, फिर तीसरा और छठे टेबल को एक साथ गुना किया गया है और इस तरह से ये टोटल बना है। ठीक है, ये हो गया पहले चरण की कहानी। ठीक है, और इसमें क्या किया गया है, मल्टीप्लाई किया गया है एक दूसरे के संख्या से। आगे बढ़ते हैं अब अब सात सोलह सत्ताईस चार दस अठारह, ठीक है, अब यहाँ पे छः को चार बनाया गया। अब छः को चार बनाया गया ये तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ हमें ये ध्यान रखना है, क्या सात से कभी चार बन सकता है? सात से चार तो तभी न बनेगा जब इसमें सात में से चार, इसमें से तीन घटा देंगे तो चार होगा, लेकिन तीन तो यहाँ पे है नहीं, तो संभावना है नहीं सात से चार बनने की। तो यहाँ पे ज़्यादा संभावना ये हो जाता है कि ये चार चार अलग ना होकर के ये चौवालीस जैसा हो, ये अड़तीस हो, तब ये संभावना है कि हो सकता है किसी को जोड़ घटा के या गुना करने पे ये चौवालीस हो जाए, ये अड़तीस हो जाए। लेकिन ये संभावना बहुत कम है कि सोलह से चार होगा, सत्ताईस से तीन होगा, ठीक है, अब दस से आठ हो जाए तो आप किसी में दो घटाओगे, किसी में तीन घटाओगे, तो ऐसा सवाल नहीं आते हैं आमतौर पे, आएंगे भी नहीं कभी, क्योंकि वो तो सॉल्व ही नहीं हो पाएगा एग्जाम में, उतना टाइम ही नहीं है कि आप एक एक चीज़ पॉसिबिलिटी देखोगे। तो यहाँ पे मैक्सिमम चांस क्या है कि इन सभी किसी ना किसी चीज़ को जोड़ करके ये चौवालीस लाया होगा, क्योंकि गुना करने पे तो आएगा नहीं, सात से चार गुना करने पे तो कुछ भी नहीं आएगा, जोड़ने पे आ सकता है चौवालीस, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं हम लोग, अगर इस सात और सोलह को जोड़े तो तेईस होता है, और इस तेईस और सत्ताईस को जोड़ेंगे तो तेईस सात तीस, तीस बीस पचास होता है, तो पचास तो नहीं है यहाँ पे, तो इसका मतलब है कि पचास तो इन तीनों को नहीं जोड़ा गया। कुछ और जोड़ के देख लेते हैं। तो एक काम करते हैं, एक एक करके जोड़ते हैं कि इसका पहला, इसका पहला, इसका पहला, कुछ ना कुछ तो आपको सोचना होगा, या फिर तो दूसरा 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 चेक कर लेते हैं। तो इस तरह से आपको हमेशा चेक करके इसमें सवाल बनाना पड़ेगा। तो सात और सत्ताईस को जोड़ेंगे तो कितना होगा, चौंतीस होगा। चौंतीस में फिर दस को जोड़ेंगे तो डेफिनेटली आपको दिखाई देगा कि सात, सत्ताईस और दस को जोड़ने पर चौवालीस होता है। जिस चौवालीस को क्या किया गया है, इस तरह से लिखा गया है टेबल में बंद करके, अर्थात एक संख्या को अलग, एक संख्या को अलग। उसके बाद सोलह, फिर यहाँ पे सोलह है, चार बीस है, फिर अठारह है। सोलह चार बीस अठारह अड़तीस होता है, तो अड़तीस भी यहाँ लिखा हुआ है, तीन और आठ करके, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप जो है हमारा यहाँ पे, नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा यहाँ पे, ये चार चार है, इसको सोलह लिखा गया है, तो बच्चा भी बता देगा कि चार गुना चार सोलह होता है, इसमें तो कुछ सोचना ही नहीं है इस स्टेप में। तीन गुना आठ चौबीस होता है, ये भी कोई भी बता देगा, तो ये तो बहुत सिंपल स्टेप हो गया। लास्ट स्टेप पे भी आप ध्यान देंगे तो ये भी बहुत सिंपल है। सोलह और चौबीस कितना होता है, चालीस होता है, दोनों को जोड़ा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर एडिशन ऐड किया गया है, यहाँ पे सबको ऐड किया गया था पहला लेटर में, और यहाँ पे एक का चार से टेबल फॉर्म में, ये टेबल का रिश्ता दिखा रहे हैं हम यहाँ पे, एक का चार से, दो का पाँच से, तीन का छः से, क्योंकि इसी तरह से हमें आगे बनाना होगा। तो अब जो हमारे पास इनपुट मौजूद है, जब हम लोग समझ गए कि यहाँ पे क्या रूल फॉलो हो रहा है, तो अब इसका सॉल्यूशन करते हैं।
तो पहला चरण में क्या हो जाएगा, तो पहला चरण में आप बोलेंगे कि पहला चरण में ये हुआ था कि पहला वाला जो है, ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा टेबल, ये छठा वाला टेबल, ठीक है। बॉक्स भी कह सकते हैं आप कि पहला और चौथे बॉक्स का रिलेशन एक बार हुआ था, तो दो गुना तीन यहाँ पे पहला बार में छः आ जाएगा, फिर तीन गुना चार यहाँ पे बारह आ जाएगा, फिर एक टेबल बनेगा दूसरा वाला टेबल, दूसरे वाले टेबल में क्या होगा, दो और पाँच का रिलेशन होगा, दूसरा टेबल, ये दूसरा बॉक्स और ये पांचवा बॉक्स, इसके साथ रिलेशन होगा, तो एक गुना पाँच आपको यहाँ पाँच हो जाएगा, और फिर चार गुना छः यहाँ पे चौबीस हो जाएगा। फिर तीसरा टेबल होगा जिसमें क्या होगा, तीन और छः जो बॉक्स है, तीसरा और छठा बॉक्स, उसमें गुना किया जाएगा। पाँच गुना सात पैंतीस हो जाएगा, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं इस वाले टेबल को, ठीक है। पाँच गुना सात पैंतीस और दो गुना एक दो। अब आप पीछे पलट के देख भी सकते हैं कि यही किए थे हम लोग पहला टेबल में, जो किए नहीं थे वहाँ पे किया हुआ ही रहता है क्वेश्चन में कि हमें ऐसे स्टेप क्वेश्चन जो है इस तरह से स्टेप से बनाया गया है, आपको भी उसी स्टेप को फॉलो करके अपना सवाल बनाना है जो आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में। तो यहाँ पे वही हुआ था, एक और चार के साथ गुना किया गया था, तो वही यहाँ पे हम लोग भी कर दिए। दूसरे स्टेप में क्या हुआ है, सबको जोड़ा गया है, सबको क्या किया गया है, जोड़ा गया है, और पहला पहला वाला जोड़ा गया है, सब बॉक्स का पहला पहला। तो पहला पहला जोड़ने का मतलब क्या है कि ये इससे और ये इससे, और सेकेंड सेकेंड वाला ये इससे, ये इससे जोड़ के लिख देना है। छः पाँच ग्यारह, ग्यारह पैंतीस कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे ग्यारह और पैंतीस जो होता है वो हो जाएगा हमारा छियालीस। लेकिन छियालीस को हमें लिखना कैसे है, चार को इधर लिखना है, छः को इधर लिखना है, जैसे वहाँ लिखा गया था। अब इसमें भी हम लोग लिखेंगे, जोड़ लेते हैं, बारह जोड़ चौबीस छत्तीस होता है, छत्तीस जोड़ दो अड़तीस होता है, तो यहाँ पे तीन और आठ हो गया, ठीक है। अब इसके बाद वाला स्टेप में क्या था, तो इसके बाद वाले स्टेप में ये था, इसके बाद वाले स्टेप में इन दोनों को गुना किया गया है। अगर आप भूल गए हैं तो फिर से पीछे करके दिखा देते हैं। देखिए इन दोनों स्टेप में क्या किया गया था, ये चार और चार को गुना करके लिखा गया था, ये तीन गुना आठ को गुना करके लिखा गया था। तो यहाँ भी हम लोग वही करेंगे, इसको गुना करके लिख देंगे, छः चौके चौबीस हो जाएगा यहाँ पे, और three into eight twenty four हो जाएगा, ठीक है। अब इसको जब फिर दोनों को जोड़ेंगे, जैसे पीछे भी जोड़ा गया, तो आंसर आ जाएगा हमारा अड़तालीस। अब इसमें एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, किसी भी फॉर्म में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ऐसे पूछ सकता है कि इसमें जो लास्ट इनपुट आया, ये आउटपुट आया आपका, ये वाला 48 लास्ट आउटपुट जो आया, इसमें अगर हम लोग दो से गुना कर दे तो रिजल्ट क्या आएगा, तो ऑप्शन में उसके बाद दे देगा छियानवे, नब्बे, कुछ भी दे देगा इस तरह से, फिर सी अट्ठासी, डी एक सौ, तो आपको जान रहे हैं आप अड़तालीस दूनी छियानवे होता है। ये क्वेश्चन दे सकता है। ये भी दे सकता है कि सेकेंड स्टेप में सेकेंड स्टेप में जो भी पहला संख्या है, जो भी सिंगल डिजिट का, ऐसे भी बोल सकता है क्वेश्चन में कि जो भी सिंगल डिजिट का पहला संख्या है, तो आपको ये क्लियर कर रहा है कि आप बस इस चार को कंसीडर करो। उसमें अगर हम लोग पाँच से गुना करते हैं तो आंसर कितना आएगा, फिर ऑप्शन में देगा आपको सोलह, फिर बीस, फिर अठारह, फिर चौबीस, तो आपको कितना होगा, चार गुना पाँच बीस हो जाएगा। ठीक है, तो किसी भी तरीके से इसमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आपको सिर्फ क्या करना है, स्टेप को समझना है, स्टेप को जैसे क्वेश्चन में बताया गया है आपको उसी तरह से स्टेप को बना देना है, और इसको आप डायरेक्ट नहीं बना सकते हैं। इसीलिए मैंने पहला, दूसरा और तीसरा टाइप एक साथ पढ़ाया था, क्योंकि उसको डायरेक्ट बनाया जा सकता था, इसलिए फिर उसको मैंने एक साथ करा दिया। अब जो चौथा टाइप है ये हो गया टेबुलर फॉर्म में। इसमें क्वेश्चन कैसे भी आ सकते हैं, किसी भी तरीका का आ सकता है, कभी गुना होगा, स्क्वायर होगा, किसी को जोड़ेगा, किसी में घटाएगा, इसके लिए आप तैयार रहिए अगर आपके सिलेबस में input output है तो, अन्यथा मत पढ़िए, अवॉइड कीजिए। सिर्फ जानकारी के लिए पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये हमारा टाइप लास्ट टाइप हो गया, पांचवा टाइप मैट्रिक्स वाला जो क्वेश्चन है। अब इसमें क्या है देखते हैं। देखिए इनपुट है B six H K nine I P three R D five K V five S F four T G one X M six Y. देखिए सबसे पहले तो यहाँ वी फाइव एस, फाइव और एस देख लीजिए, हम जहाँ भी फाइव होगा वो ऐसे लिखा होगा सीधा, ठीक है, और एस जो होगा वो इस तरह से लिखा हुआ होगा, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा मेरे फाइव और एस में, ठीक है। <clears throat> आगे देखते हैं। अब इसमें देखिए क्या क्या हुआ है, स्टेप वन आखिर पहले से कैसे बना होगा। तो सबसे पहले तो बी सिक्स एच है, इसको क्या बना दिया गया है, सी एट आई, ठीक है। अगर ये इसमें बना है तो आपको यहाँ तो दिख रहा होगा कि यहाँ तो प्लस टू किया गया, छः में दो जोड़ा गया है, आठ है। बी में सी तो आपको दिख रहा होगा कि एक जोड़ा गया है, बी दो पे होता है, सी तीन पे होता है। एच में भी एक जोड़ा गया है, एच के ठीक बाद आई आता है, ठीक है। तो यहाँ पे plus one plus two plus one है, अर्थात एक जगह प्लस वन फिर प्लस टू फिर प्लस वन। तो यहाँ पे इस तरह से हम लोग लिख लेते हैं कि पहले स्टेप में ये कहानी है, लेकिन क्या ये सब जगह है ये भी चेक करना होगा हमें। हो सकता है किसी में ये नियम काम कर रहा होगा, किसी में काम नहीं कर रहा होगा, ऐसा भी हो सकता है, तो सबको हमें देखना होगा। तो यहाँ देखिए के एल ठीक है, आई जे ठीक है, पी क्यू ठीक है, आर एस ठीक है, डी ई ठीक है, के एल ठीक है, V W S T F G T U G H X Y Y Z. तो सब जगह एक एक बढ़ा हुआ है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सब में आप चेक कर लिए हम लोगों ने, सब में एक एक ही बढ़ा हुआ। अब संख्या में भी देखना होगा कि संख्या में भी सब जगह पे दो ही बढ़ रहा है या अलग अलग है। तो छः दो आठ, नौ दो ग्यारह, तीन दो पाँच, पाँच दो सात, उसके बाद फिर पाँच दो सात, चार दो छः, एक जोड़ दो तीन, छः जोड़ दो आठ। तो सब जगह पे कहानी यही है, plus one plus two plus one, ठीक है। अल्फ़ाबेट जो भी लेटर है उसमें प्लस वन हो रहा है और संख्या है तो प्लस टू हो रहा है। यहाँ पे पहला स्टेप तो हमें समझ आ गया। आगे बढ़ते हैं। अब सी एट आई है, अब क्या है, सी एट आई है, ये किसमें बदला हुआ है, एच सिक्स बी में, ये बदला है एच सिक्स बी में। तो सी कितना है हमारा, सी हमारा तीन पे होता है, एच हमारा आठ पे होता है, आई हमारा नौ पे होता है, बी हमारा दो पे होता है। तो ऐसे आप देखेंगे तो तीन जोड़ पाँच आठ हो जाएगा, यहाँ पे प्लस पाँच दिखेगा आपको, यहाँ पे माइनस दो दिखेगा संख्या में, और यहाँ पे नौ से दो, यहाँ पे माइनस सात दिखेगा। तो थोड़ा सा अजीब सा है अभी, तो और चेक करते हैं थोड़ा सा। अगला देख लेते हैं, एल ग्यारह जे, अगला क्या है, एल है, ग्यारह है, जे है। इसको क्या बनाया गया है, एम पंद्रह के, इसको बनाया गया है एम पंद्रह के, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एल के बाद एम आता है, तो यहाँ प्लस वन ही हुआ है। ग्यारह के बाद पंद्रह प्लस चार हुआ है, जे के बाद के यहाँ पे प्लस एक हुआ है। तो दोनों जगह पे कहानी अलग-अलग है अभी तक। और देख लेते हैं थोड़ा सा, क्यू है, फाइव है, एस है, क्यू है, फाइव है, एस है, बीच में लाइन खींच देते हैं। तो इसको क्या बनाया गया है, आर नाइन टी, इसको बनाया गया है आर नाइन टी. तो अगर आप इसमें देखेंगे क्यू कितना होता है तो आपको मालूम है सत्रह, आर कितना होता है तो आर हमारा होता है अठारह, आर क्या होता है हमारा, आर हमारा अठारह पे होता है। एस कितना होता है, एस हमारा होता है उन्नीस, टी कितना होता है, टी हमारा बीस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप देखेंगे कि प्लस वन हुआ है, यहाँ भी प्लस वन हुआ है, यहाँ प्लस चार हुआ है। तो अब आपको इतना समझ जाना चाहिए कि दो जगह पे ये फॉर्मूला काम कर रहा है, तो इसका मतलब है कि प्लस चार तो हो रहा है, प्लस चार हो रहा है संख्या में यहाँ पे, और ऊपर वाले संख्या में माइनस दो हो रहा था। तो संख्या में जो हमें यहाँ पे दो पैटर्न दिखाई दिया, एक जगह पे माइनस दो हो रहा है, एक जगह पे हमें प्लस चार दिख रहा है। लेकिन अभी तक हमारा अल्फ़ाबेट में क्या नियम काम कर रहा है ये अभी तक हमें पूरा तरह से समझ नहीं आया है। अल्फ़ाबेट में जो अभी हमें ये दिखा कि एक जगह प्लस वन हुआ है, दो जगह पे हमें प्लस वन दिखा। अब एक बार क्या करते हैं, जो ऊपर में सी एट आई था इसको थोड़ा अलग तरीके से सोचते हैं, क्या ये कुछ और तरीके से कुछ कहना चाह रहा है। तो अगर आप इस पर ध्यान देंगे, ठीक है, अगर आप इस वाले पे कॉलम पे ध्यान ध्यान दीजिए, इस वाले टेबल पे, तो इस वाले बॉक्स में क्या है कि यहाँ पे सी है, यहाँ पर बी है। तो आपको ये दिख रहा होगा कि ये तिरछा में माइनस वन है, ये तिरछा में क्या किया गया है, माइनस वन किया गया है। अगर आप इधर से आई और एच को देखेंगे तो ये भी वही दिखेगा आपको, यहाँ भी आपको माइनस वन दिखाई देगा और बीच में आपको दिखाई देगा कि माइनस टू हुआ है। यहाँ पर एक और खूबसूरत चीज़ आपको क्या देखना है, ये आठ जो है ना, ये सम संख्या है। ये आठ क्या है, ये सम संख्या है, ठीक है। सम संख्या आया है तो इसमें दो घटाया गया है। और अगर आप नीचे ध्यान देंगे, ये पाँच विषम संख्या है, ऑड नंबर है, ये ग्यारह विषम संख्या है, ऑड नंबर है। और ऑड नंबर में आपको यहाँ दिख रहा है कि यहाँ पे प्लस चार किया गया है। क्या ऐसा हर जगह पर है? तो हमें इसको पहले चेक, तो पहले हम लोग संख्या वाला निपटा लेते हैं। पहले हम लोग क्या करते हैं, संख्या वाला निपटा लेते हैं, ठीक है। तो संख्या वाला को आप देखिए यहाँ पे रेड ले लेते हैं, यहाँ पे आठ है तो यहाँ पे देखिए आप छः है, बिल्कुल सम संख्या था, दो घटाया। यहाँ पे ग्यारह है तो यहाँ पे पंद्रह है, ऑड ऑड नंबर था तो यहाँ पे क्या किया गया, प्लस चार किया गया। फिर यहाँ पे ऑड नंबर है तो यहाँ पे क्या किया गया, आपको दिख रहा होगा प्लस चार किया गया। फिर यहाँ पे देखिए सात है तो यहाँ पे फिर चार जोड़ा गया, यहाँ भी सात है तो फिर चार जोड़ा गया, नीचे में यहाँ पे छः है तो दो घटाया गया होगा, दो बिल्कुल घटाया गया। फिर यहाँ पे तीन है तो चार जोड़ा गया है, फिर यहाँ पे आठ है तो छः को क्या किया गया है, फिर यहाँ पे आठ है तो माइनस दो किया जाएगा क्योंकि ये भी एक सम संख्या है। तो संख्या वाला लॉजिक हमें समझ में आ गया। अब इतना जो राम कहानी हम लोग किए हुए हैं इसको ज़रा सा रब कर लेते हैं ताकि अगला पेज में ना जा करके यहीं पे समझ लें। तो अभी तक हम लोग क्या क्या समझे कि संख्या में यदि सम संख्या है तो उसको क्या किया जा रहा है, उसको क्या किया जा रहा है, माइनस टू, और विषम संख्या में क्या किया जा रहा है, ऑड नंबर में प्लस फोर। तो पहला स्टेप जो था, पहला स्टेप तो क्लियर ही था। पहला स्टेप में क्या किए थे हम लोग, plus one plus two plus one, ये पहला स्टेप हम लोग समझ चुके हैं, पहला स्टेप कैसा बना था। अब हम लोग दूसरे स्टेप में आ रहे हैं, संख्या पे बात कर रहे हैं। अगर सम संख्या है, ठीक है, एक जगह सम लिख लीजिए, एक जगह विषम लिख लीजिए, क्योंकि अभी इनपुट उस पेज में है इसलिए हम लिखना पड़ रहा है हमें। तो सम संख्या में हमें क्या करना है, सम संख्या के लिए हमें करना है माइनस टू, और विषम संख्या के लिए हमें क्या करना है, विषम संख्या के लिए हमें करना है प्लस चार। ये तो हो गया संख्या वाला बात, ये क्या हो गया अभी तक संख्या वाला बात हो गया। लेकिन सिर्फ संख्या से ही काम चलेगा नहीं, और भी चीज़ है यहाँ पे, अल्फ़ाबेट पे कैसे काम कर रहा है वो भी देखना होगा। तो अगर आप इस सी को देखें, फिर से एक बार लिख देते हैं, देखिए सी आठ आई और ये क्या हुआ था H six B, H six B. तो इस संख्या को तो अभी कोई लेना देना है नहीं, संख्या का लॉजिक हम लोग समझ चुके हैं, फिर भी रहने देते हैं। चलिए, तो यहाँ से माइनस वन हुआ है, यहाँ से माइनस वन हुआ है। तो क्या ऐसा है कि सम संख्या वाले में माइनस वन हो रहा है तिरछा तिरछा, अर्थात क्रॉस वाइज? ये भी देख लेते हैं हम लोग एक बार। तो सम संख्या कहाँ कहाँ था? एक तो आठ वाला यहाँ था, पहला सी, उसके बाद और कहाँ है सम संख्या? यहाँ पे भी है जी सिक्स, इसमें भी चेक कर लेते हैं एक बार। तो जी के बाद क्या होगा? जी के बाद देखिए, जी से पहले माइनस वन करना है तो एफ आता है, तो बिल्कुल यहाँ पे एफ है। यू से पहले क्या आता है? टी आता है, तो बिल्कुल यहाँ पे टी है। तो यहाँ से हम लोग एक बात और समझे कि जो सम संख्या वाला है ना, उस वाले सिर्फ उस वाले बॉक्स में जो भी सम संख्या है उसमें क्या हो रहा है, उसमें अगर लेटर है तो उसमें किया जा रहा है माइनस वन, लेकिन क्रॉस वाइज तिरछा, ठीक है। कैसे किया जा रहा है? तिरछा, ठीक है। और विषम संख्या वाले में क्या हो रहा है? प्लस वन, वो भी सीधा, वो भी सीधा, तिरछा नहीं सीधा, ठीक है। एक बार चेक भी कर लेते हैं कि सब में ये एप्लीकेबल हो रहा है या एक ही में हो रहा है। तो अब बारी बारी चेक कर लेते हैं। देखिए सी से बी हुआ है, बिल्कुल ठीक है। आई से पहले जी हुआ। आपको चेक करने में कभी उल्टा में दिक्कत हो तो आप नीचे से भी कर सकते हैं कि ऐसे चेक कर लीजिए, बी का सी हुआ है, अर्थात यहाँ पे जो सी से बी हुआ है, ये वाला जो सी से बी हुआ है एक घटा है, तो आप ऐसे भी चेक कर सकते हैं, इधर से कर लीजिए, ठीक है, प्लस वन हो जाएगा इधर से, इधर वाले के लिए, ठीक है। तो हम लोग इधर से कर लेते हैं, इधर से आप क्विकली चेक कर सकते हैं क्योंकि सीधा से हमें याद होता है। बी सी, ठीक है, एच आई, ठीक है। और उसके बाद देखिए एल वाला, एल वाले में एल एम डायरेक्ट है, जे के डायरेक्ट है, ठीक है, क्योंकि ये ऑड नंबर है। फिर क्यू वाला यहाँ पे देखिए पाँच है, विषम संख्या है, ऑड नंबर है, तो इसमें क्या हुआ होगा, प्लस वन सीधा हुआ होगा। क्यू आर बिल्कुल ठीक है, एस टी सीधा बिल्कुल ठीक है, ई एफ एल एम ठीक है, डब्ल्यू एक्स टी यू ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं जी, तो जी वाले में यहाँ पे सम संख्या उल्टा चेक कर लेते हैं, एफ जी टी यू तिरछा तिरछा, या आप एक घटा के भी चेक करेंगे तो जी में एक घटेगा तो यहाँ तिरछा देख लीजिए एफ है, यहाँ पे यू में एक घटेगा तो टी है, ठीक है। और कहाँ पे है, फिर एच थ्री वाई वाला चेक करते हैं अब, एच से एच आई वाई जेड, ठीक है, एक एक बढ़ा क्योंकि यहाँ पे तीन जो है विषम संख्या है। फिर एन एट जेड में चेक करते हैं लास्ट वाले में, तो इसमें क्या एट क्या है, सम संख्या, और यदि एट सम संख्या है तो सम संख्या में क्या होगा हमारा, तिरछा तिरछा होगा। तो देख लेते हैं एन से पहले क्या आता है, एम आता है, और जेड से पहले क्या आता है, यहाँ कहाँ चले गया, जेड से पहले, जेड से पहले टी आ गया, हाँ माइनस वन, माइनस वन होना चाहिए था यहाँ भी, आठ से दो, जेड से पहले क्या होगा, एन से पहले एम है, जेड से पहले यहाँ पे टी बाय मिस्टेक लिखा गया, यहाँ पे टी नहीं होगा, ठीक है। ये लगता है क्वेश्चन लिखने में मिस हो गया है, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, वाई होगा, ये वाला जो है, ये वाला यहाँ पे वाई हो जाएगा। ये क्वेश्चन लिखने में मिस हो गया होगा, ठीक है। और वैसे ये वाई ही है क्योंकि आपको नेक्स्ट स्टेप में पता चल जाएगा, मुझे तो दिख भी गया, ठीक है, आपको नेक्स्ट स्टेप में दिख भी जाएगा क्योंकि लिस्ट यहाँ पे 25 है जो कि वाई का ही संख्या है। चलिए वो बता देंगे, फिलहाल आप समझिए यहाँ पे वाई था, ठीक है। तो जेड से पहले क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। तो हम लोग समझ गए पूरा कहानी, ठीक है। अगर सम संख्या है तो हमें क्या करना है, माइनस टू करना है, ठीक है, संख्या में। और लेटर में क्या करना है, लेटर में अर्थात अल्फ़ाबेट में अगर सम संख्या है तो क्रॉस में जा करके माइनस वन करना है, और यदि विषम संख्या वाला में लेटर है तो उसमें क्या करना है, प्लस वन करना है और सीधा करना है। तो ये हम लोग समझ गए दूसरा स्टेप में। अब आते हैं हम लोग तीसरा स्टेप में। तीसरा स्टेप में क्या हुआ है, तीसरा स्टेप बहुत ही आसान है, ठीक है, बस आपको ध्यान देना है। एच को आठ बनाया हुआ है, तो ये तो आप अगर आप कोडिंग डिकोडिंग पढ़े हैं ना तो आप तुरंत बता दीजिएगा कि एच को आठ कब लिखा जाता है। अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में एच को ही आठ लिखा जाता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ होगा ना, तो ये उसी तरह से होता है, A B C D E F G H, ठीक है, एच आठवां नंबर पे आता है। तो ये अल्फ़ाबेटिकल नंबर जो पोजीशन होता है, जो हम लोग कोडिंग डिकोडिंग में पढ़ते हैं, ये वही है। तो किया क्या गया है कि एच को आठ लिख दिया गया है, ठीक उसी तरह संख्या को क्या किया गया है, उसके लेटर से एक्सचेंज किया गया है, ठीक है, रिप्लेस कर दिया गया है। तो छः को एफ लिखा जाएगा, बी को दो लिखा जाएगा, दो लिख दिया गया, एम को तेरह लिखा जाएगा, पंद्रह पे क्या होता है, ओ होता है, तो ओ लिख दिया गया है। फिर के का ग्यारह लिखा जाएगा, आर फिर अठारह होता है, नौ को फिर आई लिखा गया है, टी को बीस लिखा गया है। तो इसी तरह से ये किया गया है। उसी लिए हम कभी कह रहे थे कि लास्ट लाइन में, ये लास्ट वाले में देख लीजिए, ये वाई वाला, वाई सिक्स एम, यहाँ पे वाई ही क्यों होगा, क्योंकि देखिए वाई है तभी यहाँ पे पच्चीस है, वाई क्या होता है, पच्चीस पोजीशन पे होता है, सिक्स है तो एफ है, एम है तो तेरह है। तो तीसरा स्टेप में क्या किया गया है, पोजीशन लिखा गया है एक दूसरे से। अगर लेटर है तो उसको आप नंबर बना दीजिए, और अगर नंबर है तो उसको आप लेटर का जो पोजीशन होता है वो लिख दीजिए, ठीक है, बस यही किया गया है। तो आप इस बेसिस पे यहाँ पे सवाल बना सकते हैं, ये वाला, ठीक है, इसको आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सवाल बना सकते हैं। तो इनपुट है, तो पहले वाला स्टेप में क्या किया गया था, तो प्लस वन किया गया था। पहले वाले स्टेप में क्या हुआ था, देखिए एक ही बार आपको दिखा देते हैं, plus one plus two plus one, ठीक है, plus one plus two plus one. तो हम लोग भी क्या करेंगे, plus one plus two plus one, तो एस टी हो जाएगा यहाँ पे, फिर प्लस टू यहाँ पे सात हो जाएगा, फिर आर एस हो जाएगा, के एल हो जाएगा, आठ दस हो जाएगा, यू भी हो जाएगा, के एल हो जाएगा, फिर आठ क्या हो जाएगा, फिर दस हो जाएगा, एच क्या हो जाएगा, फिर आठ, माफ़ कीजिएगा, ठीक है, एच के बाद क्या आता है, आई आता है, ये आई हो जाएगा, फिर एल आएगा। तो इसी तरह से आपको ये भरना पड़ेगा, ठीक है। ये पूरा आप भर सकते हैं, खुद से भर लीजिएगा, इसमें कुछ है भी नहीं। सब में क्या करना है, एक एक जो संग लेटर है में एक एक जोड़ देना है और संख्या में क्या करना है, दो दो जोड़ देना है। पहला स्टेप में ये हो जाएगा, बस तीन ठो हम कर दे रहे हैं, ठीक है, बस तीन वाला ही। दूसरे स्टेप में क्या है हमारा, दूसरे स्टेप में अगर सम संख्या था, दूसरे स्टेप में ये हमारा पहला स्टेप हो गया, ये दूसरा, तो दूसरा स्टेप में हमें क्या करना था, यदि सम संख्या था तो उसमें क्या हो रहा था, माइनस दो संख्या में, ठीक है, और यदि विषम संख्या था तो इसमें हो रहा था प्लस चार, और लेटर में क्या हो रहा था, लेटर के लिए ये तो कहानी हो गया संख्या के लिए, और लेटर में इसमें क्या होता था, यदि सम संख्या वाला लेटर कॉलम है, बॉक्स है, तो उसमें क्या कर रहे थे हम लोग, सम संख्या वाला है तो अगर, तो हम लोग तिरछा में क्या कर रहे थे, माइनस वन, तिरछा में क्या कर रहे थे, तिरछा में माइनस वन कर रहे थे, और यदि विषम संख्या था तो सीधा में, सीधा में क्या कर रहे थे, प्लस वन कर रहे थे, ठीक है, एकदम सामने सामने। तो अब देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे विषम संख्या है सात, तो सबसे पहले तो यहाँ ग्यारह हो जाएगा, यहाँ दस है तो दो घट के आठ हो जाएगा, सबसे पहले संख्या वाला निपटा देते हैं, यहाँ भी दस है तो यहाँ भी हमारा आठ हो जाएगा, ठीक है। और देख लेते हैं आगे, अब यहाँ पे क्या है फिर, ये विषम संख्या वाला कॉलम है, ये टी सेवन एस क्या है, ये विषम संख्या वाला है। अगर ये विषम संख्या वाला है तो टी है यहाँ पे, तो टी में कितना घटाना होगा हमें, विषम संख्या वाले में एक जोड़ना होगा, सीधा सीधी भी, तो टी में एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एस टी यू होता है, टी वैसे बीस पे होता है, यू इक्कीस पे होता है, ठीक है, तो यहाँ पे यू हो जाएगा। एस के बाद क्या आता है, एस के बाद टी आता है, तो यहाँ पे टी हो जाएगा। फिर यहाँ पे सम संख्या है, तो सम संख्या में हमें क्या करना है, तिरछा में एक घटाना है, तो एल से पहले क्या आता है, एल होता है हमारा बारह पे, ग्यारह पे क्या होता है, के होता है। अगर उल्टा आपको डाउट हो तो के एल इधर से भी देख सकते हैं। यू भी, भी से पहले क्या होता है, यू होता है, तो यहाँ पे यू हो जाएगा, तिरछा तिरछी में एल के लिए के आया, भी के लिए यू आया, तो उसी तरह फिर यहाँ भी हो जाएगा, दस क्या है यहाँ पे, सम संख्या है, तो यहाँ भी तिरछा ही काम करेगा, तो एल के लिए उसी तरह यहाँ पे के आएगा, और आई के लिए क्या हो जाएगा, आई के लिए आई में फिर एक घटेगा, आई नौ पे होता है, आठ पे हमारा एच होता है, एच हो जाएगा यहाँ पे। अब उसके बाद थर्ड स्टेप में क्या होगा, थर्ड स्टेप में जो भी लिखा हुआ है सिर्फ उसको पोजीशन में बदलना है। लेटर को क्या करेंगे, नंबर से, और नंबर को क्या करेंगे, लेटर से। तो यहाँ पे यू हो गया, तो यू वाले के लिए हमें क्या करना होगा, तो यू कितना पे होता है, यू हमारा हो जाता है इक्कीस पे, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको लिख देंगे इक्कीस। ग्यारह नंबर पे क्या होता है, तो आप बोलेंगे ग्यारह पे के होता है, किंग्स इलेवन पंजाब। टी क्या होता है हमारा, टी हमारा बीसवें नंबर पोजीशन पे होता है, तो हम लोग यहाँ बीस लिख देंगे। यू क्या होता है, यूथ, शादी की उम्र इक्कीस, ओरिजिनल शादी की उम्र, और इसलिए यूथ हो जाते हैं हम लोग, ऐसे याद रखते थे। यहाँ हो जाएगा इक्कीस, ठीक है।
उसके बाद क्या हो जाएगा हमारा, फिर आठ, आठ को क्या लिखना होगा हमें, एच लिखना होगा, ठीक है। के को फिर क्या लिखना होगा, के को ग्यारह लिखना होगा, एच को फिर क्या लिखना होगा, आठ लिखना होगा, और आठ को एच लिखना होगा, और के को फिर ग्यारह लिखना होगा। तो इसी तरह से आप सारा भर लीजिएगा और इसी तरह से ये सवाल बनता है। अब इसमें एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछेगा, तो इसमें क्वेश्चन आपको ऐसे पूछेगा, पहले तो आपको ये इनपुट बनाना होगा। जब आप इस फाइनल स्टेप पे आ जाएंगे, तीसरा स्टेप पे, अब यहाँ से क्वेश्चन कैसे ही पूछ सकता है, वो ऐसे पूछ सकता है कि पूछेगा वो चरण दो में पहले रो में, रो समझते हैं ना, रो बोला जाता है। जैसे मान लीजिए मैट्रिक्स अगर आपने पढ़ा होगा तब तो आपको दिक्कत नहीं हो रहा होगा, नहीं तो आपको डाउट हो रहा होगा। ये पहला रो हुआ, ये ये वाला, ये जो आया ना, ये ये हो गया पहला रो। उसके बाद ये हो जाता है हमारा दूसरा रो, ठीक है, ये हो जाता है हमारा तीसरा रो, इसको हम लोग रो बोलते हैं। ऊपर वाले को कॉलम बोलते हैं, ऊपर से जो आता है ना इसको कॉलम बोलते हैं, ठीक है। ये वाला हमारा कॉलम हो जाता है, ये कॉलम हो जाता है। तो क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछेगा कि दूसरे चरण में, ये दूसरा चरण हो गया, दूसरे चरण में आप ये बता दीजिए कि पहले रो के दूसरे कॉलम में कौन सा संख्या है या फिर क्या है उसमें, पहले रो के दूसरे कॉलम में। तो आप तुरंत जाएंगे दूसरा चरण पहले, ये वाला दूसरा चरण हो जाएगा। अब इसमें आप पहला रो, ये वाला हो गया पहला रो, अब कॉलम दूसरा कौन सा होगा, तो आप गिनती कीजिए एक दो, ये दूसरा कॉलम हो गया। ये दूसरा कॉलम में आप देखेंगे कि ये वाला जो हो जाएगा ये पहला रो भी है और दूसरा कॉलम है, तो इसमें क्या क्या है, तो इसमें है you eight के, तो ये वहाँ ऑप्शन में मौजूद होगा, इसी को टिक कर देना है, ये सही हो जाएगा। इसी तरह से आपसे ढेर सारा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये भी पूछ सकता था कि पहले रो के दूसरे कॉलम में जो संख्या है उसमें तीन से गुना करने पे आंसर कितना आ जाएगा, तो आठ है, आठ को तीन से गुना करेंगे चौबीस आएगा। तो इस तरह से आपसे कुछ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद, जय।